क्या आप भी रक्षा भंधन के दिन राखी बांधते हैं पर कुछ दिनों बाद उसे फेक देते हैं। क्या कभी सोचा है कि ऐसा करने से आपके जीवन पर इसका क्या असर पड़ सकता है। अगर आप भी रक्षा बंधन के बाद राखी को सही तरीके से नहीं संभालते तो ये विडियो आपके लिए है आज हम आपको बताएंगे कि रक्षा बंधन के बाद राखी को कैसे रखना चाहिए और उसे उतारने के बाद उसका क्या करना चाहिए ये सारी जानकारी हमें मिली है देवकर के प्रसिद जोतिशाचार्य पंडित नंद किशूर मुदगल से रक्षा बंधन भाई बहन का त्युहार होता है ये सावन महीने की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है इस दिन बहने अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है और उनकी लंबी उम्र और जीवन में खुशाली की काम ना करती है ये बाते तो सभी को पता है लेकिन रक्षा बंधन के बाद राखी का क्या करें ये बात हर कोई नहीं जानता इस सवाल का जवाब देते हुए देवगर के प्रसिद जोतिशाचारे पंडित नंद किशोर मुदगल बताते हैं कि अगर भाई राखी को फेक देता है तो उसकी जिन्दगी पर इसका बुरा असर पड़ सकता है शास्तरों के अनिसार राखी को सावन पूर्निमा से लेकर भादो पूर्निमा तक यानि कम से कम एक महीने तक संभाल कर रखना चाहिए अगर आप एक महीने तक राखी को नहीं रख सकते तो उसे जल में पूर्निमा तक एक महीने तक राखी को नहीं रख सकते हैं अगर राखी तूट जाए तो उसे लाल कपड़े में बांध कर रखे और पूर्निमा के दिन जल में प्रवाहित कर दे कभी भी राखी को फेकना नहीं चाहिए इससे जीवन पर बुरा असर पड़ सकता है इस साल रक्षा बंधन 19 अगस्त को मनाया जाएगा लेकिन इस दिन भद्रा का समय भी रहेगा भद्रा के समय राखी बांधना शुब नहीं माना जाता भद्रा काल एक बचकर 25 मिनिट पर समाप्थ हो जाएगा इसके बाद ही राखी बांधना शुब होगा तो इस रक्षा बंधन याद रखें सिर्फ राखी बांधना ही नहीं बलकि उसे सही तरीके से संभालना भी उतना ही जरूरी है ताकि भाई भेहन के रिष्टे में हमेशा खुशाली और सम्रिध ही बनी रहे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और चानल को सब्सक्रा जरूर करें और ऐसे ही धार्मेक और त्योहारों से जुड़ी जानकारी के लिए देखते रहे लोकली टीम